नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र कुमावत आपका स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल ujjwal classes पर। कमर कस लीजिए, हो जाइए तैयार। अब हम मैट्रिक्स का पांचवा वीडियो पढ़ने वाले हैं। आज परिवर्तित मैट्रिक्स से इसकी शुरुआत करेंगे। परिवर्तित मैट्रिक्स दरअसल क्या होती है, Transpose matrix क्या होती है। देखो, कोई भी मैट्रिक्स है अपने पास, जैसे कोई मैट्रिक्स ए है, मैट्रिक्स ए है एम क्रॉस एन की। हम इस मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं, इसकी परिवर्तित मैट्रिक्स जानना चाहेंगे यहाँ पे। तो मैट्रिक्स ए की परिवर्तित मैट्रिक्स होती है, मैट्रिक्स ए की परिवर्तित मैट्रिक्स किसके द्वारा दर्शाई जाएगी? सबसे पहले हम ये बात करेंगे ए की पावर टी के द्वारा दर्शा सकते हो, ए की पावर स्मॉल टी के द्वारा दर्शा सकते हो, ए की पावर डैश यानी कि ए डैश के द्वारा दर्शा सकते हो आप। ये सभी इसके सिंबल है, नोटेशन है दर्शाने के। अब ये कैसे प्राप्त होती है? ए की पावर टी क्या होगी? ए की पावर टी में क्या होता है, मैट्रिक्स ए की जितनी भी पंक्तियां हैं उनको स्तंभों में बदल दिया जाता है और स्तंभों को पंक्तियों में बदल दिया जाता है। ए की पावर टी तब प्राप्त होती है, तब प्राप्त होती है दोस्तों जब मैट्रिक्स, मैट्रिक्स ए की सभी पंक्तियों को, सभी पंक्तियों को स्तंभों में और स्तंभों को पंक्तियों में बदल दिया जाता है, पंक्तियों में बदल दिया जाता है। दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा कि यदि इसका क्रम m इंटू एन है तो यहाँ पे m तो क्या है, पंक्ति है, और ये क्या है, स्तंभ है। अब हम बात करें जब भी इसकी Transpose matrix ज्ञात करेंगे, ए की पावर टी प्राप्त होगी तो उसमें जस्ट ये उल्टा हो जाएगा, जो पंक्ति है वो स्तंभ बन जाएंगे और स्तंभ है वो पंक्तियाँ बन जाएगी, यानी कि इसका क्रम एन इंटू एम होने वाला है। तो इस केस में देखो यहाँ पे हम रिजल्ट बता सकते हैं आपको ऐसे लगा के, ए की कोटि, यदि ए की कोटि एम इंटू एन है, this implies ए की पावर टी की कोटि एन इंटू एम होगी। जस्ट उल्टी हो गई ना यहाँ पे। यहाँ पे matrix A equal to A I J M cross N है, तो यहाँ पे ए की पावर टी जो होगी उसमें क्या होगा, जो आई है वो जे की जगह चला जाएगा और जे है वो आई की जगह आ जाएगा। तो जे ए जे आई, और इसका क्रम क्या होगा दोस्तों, एन इंटू एम होगा। अभी हम बात करेंगे एग्जाम्पल की सहायता से, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं छोड़ूंगा दोस्तों मैं। एक एग्जाम्पल लेते हैं, मैट्रिक्स ए है दो तीन चार एक जीरो दो सात पाँच और छः, तीन इंटू तीन की क्रम की मैट्रिक्स है। इसकी Transpose matrix आपको ज्ञात करनी है। तो ये पहली रो है वो पहला स्तंभ बन जाएगी, यानी कि इसको हम घुमा के यूं कर देंगे ऐसे। तो ये दो फिर तीन और यहाँ पे चार आएगा। दूसरी पंक्ति है ये आर वन, ये are to है, तो ये वाली रो है क्या बन जाएगा, सेकंड कॉलम बन जाएगा। तो यहाँ पे एक, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे दो। अब तीसरी पंक्ति है, इसको तीसरा स्तंभ बना देंगे, सात पाँच और छः। ऐसा करने से क्या हुआ, देखो सभी पंक्तियाँ स्तंभों में बदल गई और जो स्तंभ था वो पंक्तियों में चेंज हो गया। आप देखो पहला स्तंभ क्या था इसमें दो एक सात, अब ये क्या बन गई, पंक्ति बन गई। दोस्तों देख सकते हो आप यहाँ पे बिल्कुल आपको दिखाई दे रहा है दो एक और सात, है ना। अब दूसरी जो पंक्ति, दूसरा जो स्तंभ था तीन जीरो पाँच, ये पंक्ति बन गई। तो यहाँ पे क्रम क्या होगा इसका, तीन इंटू तीन हुआ, तीन इंटू तीन हुआ। दूसरा एग्जाम्पल इधर लेके मैं बता रहा हूँ आपको अलग क्रम का। जैसे कोई मैट्रिक्स बी है अपने पास और इसका क्रम है दो इंटू तीन, कितने क्रम की है, दो इंटू तीन क्रम की है। तो बी की पावर टी ज्ञात करनी है, बी की परिवर्तित मैट्रिक्स आपको ज्ञात करनी है। तो पहला जो, पहली जो पंक्ति है पहला स्तंभ बन जाएगा और यहाँ पे आपको दिख रहा है दो तीन चार है, तो ये पहला स्तंभ दो सॉरी दो तीन और चार हो गया, यहाँ पे पाँच एक और जीरो हो गया। अब आप देखोगे पहली पंक्ति पहला स्तंभ बन गया, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ बन गया। इसका क्रम क्या हो गया, तीन इंटू दो हो गया, जस्ट उल्टा क्रम हो जाएगा इसका। इसमें तीन पंक्तियां हैं, दो स्तंभ हैं। तो आपको परिवर्तित मैट्रिक्स समझ में आ गई होगी। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं, जब कोई मैट्रिक्स इकाई मैट्रिक्स होती है और उसकी आप परिवर्तित मैट्रिक्स लेते हो तो सेम वापस वही मैट्रिक्स प्राप्त हो जाती है।
जैसे अपने पास यहाँ पे एक इकाई मैट्रिक्स है, I three है, तीन बाई तीन की unit matrix one zero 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 one zero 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 one. इसके हम Transpose matrix ज्ञात करें तो वो I three होगी और इसके पावर टी लगेगी तो सेम वापस वही निकल कर आएगी। पहली पंक्ति पहला स्तंभ बनेगा तो ऐसे, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ बनेगा तो ऐसे ही बनेगा, ठीक है। तो वापस वो की वही मैट्रिक्स अपने पास आ जाएगी, यानी कि वापस I three आ जाती है। यानी मैट्रिक्स यदि इकाई मैट्रिक्स है और उसका आप परिवर्तित मैट्रिक्स ले रहे हो, ट्रांसपोज कर रहे हो, तो वापस आपको वही मैट्रिक्स प्राप्त होने वाली है दोस्तों। अब इसकी property की बात करें, इसके गुणधर्मों की बात करें कि जो परिवर्तित मैट्रिक्स है, परिवर्तित मैट्रिक्स है, इसके कौन-कौन से गुणधर्म होते हैं, कौन-कौन से नियमों को ये संतुष्ट करती है, तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं नियमों की, गुणधर्मों की। परिवर्त मैट्रिक्स के गुणधर्म। पहले गुणधर्म की बात करें, अपने पास कोई दो तीन मैट्रिक्स है, ए मैट्रिक्स है और बी मैट्रिक्स है दोस्तों, ठीक है। उपयुक्त क्रम की मैट्रिक्स है। उपयुक्त क्रम का मतलब मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, यदि आप एडिशन कर रहे हो इन मैट्रिक्सों का तो ये एडिशन करने योग्य हैं, आप मल्टीप्लाई में काम में ले रहे हो तो ये मल्टीप्लाई करने योग्य भी है, यानी इनका क्रम उसी प्रकार से है जैसा कि हम गुणधर्मों में चर्चा करेंगे। पहला गुणधर्म होता है, यदि किसी परिवर्तित मैट्रिक्स का फिर से परिवर्तित लेते हो तो वापस आपको वही मैट्रिक्स प्राप्त हो जाती है। दरअसल इस एग्जाम्पल की सहायता से हम इस नियम को समझ सकते हैं। जैसे कोई मैट्रिक्स है दो तीन सात और पाँच, ए मैट्रिक्स है अपने पास, इसकी परिवर्तित मैट्रिक्स लो भाई, ए की पावर टी लोगे तो ये क्या बनेगी दोस्तों, पहला जो रो है इसका वो क्या बनेगा, कॉलम बनेगा, दो तीन और यहाँ पे सात और पाँच। फिर से इसकी परिवर्तित मैट्रिक्स लोगे आप, ए की पावर टी और इसकी भी पावर टी, तो आप देखोगे यहाँ पे अब ये क्या बन जाएगा, दो सात और तीन, यहाँ पे आ गया पाँच। तो अपने को कौन सी मैट्रिक्स मिल गई यहाँ पे, ए मैट्रिक्स वापस प्राप्त हो गई ना। अच्छी तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे दो तीन दो तीन सात पाँच सात और पाँच, यानी कि ये वाला नियम बन जाता है। यदि कोई मैट्रिक्स ए है उसकी ट्रांसपोज कर रहे हो फिर उसका ट्रांसपोज कर रहे हो तो वापस आपको वही मैट्रिक्स प्राप्त हो जाएगी। दूसरे रूल की हम बात करें, दो मैट्रिक्सों का योग करें और फिर उस उसका ट्रांसपोज करें, तो यहाँ पे आप ऐसे भी कर सकते हो, अलग-अलग ट्रांसपोज करके उनको जोड़ सकते हो, ये वाला रूल है।
ठीक है, ऐसे ही घटाने का है। दो मैट्रिक्सों के अंतर का ट्रांसपोज करना चाहते हो आप तो आप उनका अलग अलग ट्रांसपोज करके भी आप उनको घटा सकते हो, दोनों बराबर ही होते हैं, इक्वल ही होते हैं। चौथा नियम होता है, यदि मैट्रिक्स को आपने किसी अदिश संख्या से गुणा किया है और फिर उसका ट्रांसपोज लिया है तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि ट्रांसपोज करके मैट्रिक्स का फिर अदिश संख्या से गुणा कर दो, बराबर रहेगा। पांचवा नियम बहुत ही इम्पोर्टेंट नियम है, यदि दो मैट्रिक्सों का गुणन है और उनका ट्रांसपोज कर रहे हो तो यहाँ पे क्रम बदल जाएगा, पहले बी आता है और फिर ए आता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रूल है दोस्तों और इसकी कई बार अपने को आवश्यकता पड़ती है। ए और बी कोई दो मैट्रिक्स हैं और उनका ट्रांसपोज कर रहे हैं मल्टीप्लाई में, तो वो किसके बराबर होता है, बी की पावर टी ए की पावर टी के बराबर होता है। यहाँ पे दरअसल दो ही मैट्रिक्स थी, ज़्यादा मैट्रिक्स भी हो सकती है, ए बी सी डी तक आ गई। अब इनका ट्रांसपोज ले रहे हो तो इनका क्रम जस्ट उल्टा हो जाएगा, पहले डी की पावर टी आएगा, फिर सी की पावर टी आएगा, फिर बी की पावर टी आएगा, फिर ए की पावर टी आएगा। यदि मैट्रिक्स आगे तक है तो इसी प्रकार से सिमिलरली चलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रहा होगा आपको, आशा कर रहा हूँ मैं। फिर आगे वाला जो नियम है, छठा नियम है ट्रांसपोज का, वो ये है, यदि कोई मैट्रिक्स है और इसकी घात कितनी है, एन है और इसके ऊपर पावर टी है, तो सिमिलरली आप ऐसे भी कर सकते हो, ए की पावर टी लेके फिर एन घात लगा सकते हो, जैसा कि घातांक का नियम होता है। यहाँ पे एन नेचुरल नंबर होना चाहिए, ये शर्त होती है। ठीक है दोस्तों, अब अगला टॉपिक रहेगा अपना सममित मैट्रिक्स और विषम सममित मैट्रिक्स। सममित मैट्रिक्स symmetric और एंड symmetric एंड इसके symmetric non symmetric बोल सकते हैं हम। अगला टॉपिक अपना रहने वाला है सममित मैट्रिक्स और विषम सममित मैट्रिक्स, symmetric और non symmetric matrix. दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की हम बात करें सममित मैट्रिक्स और विषम सममित मैट्रिक्स, यानी कि symmetric and non symmetric matrix की चर्चा करें तो देखो कोई एक वर्गाकार मैट्रिक्स है। सबसे पहले हम सममित मैट्रिक्स ले रहे हैं, symmetric सममित मैट्रिक्स। सममित मैट्रिक्स क्या होती है? अपने पास एक ए कोई मैट्रिक्स है, वर्ग मैट्रिक्स, वर्ग मैट्रिक्स ए है, वर्ग मैट्रिक्स है तो इसमें पंक्ति और स्तंभ तो दोस्तों बराबर ही आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एन इंटू एन लिखो, एम इंटू एन लिखो, पी इंटू पी लिखो, कुछ भी आप लिख सकते हो। सम वर्ग मैट्रिक्स बोलने का मतलब ही ये हुआ कि उसमें पंक्ति और स्तंभ बराबर है। ये वर्ग मैट्रिक्स सममित मैट्रिक्स कहलाती है। क्या कहलाती है? सममित मैट्रिक्स कहलाती है।
यदि इस मैट्रिक्स के पंक्तियों को स्तंभों में बदलने के बाद भी मैट्रिक्स में कोई परिवर्तन नहीं हो, यानी कि हम यहाँ पे करें ए की पावर टी करें तो वापस भी अपने को क्या मिल जाए, ए मिल जाए। ए की पावर टी यानी कि ए का ट्रांसपोज करें और वापस अपने को ए प्राप्त हो तो हम ये कहेंगे कि ये मैट्रिक्स सममित मैट्रिक्स है। क्या है? सममित मैट्रिक्स है। देखो ऐसा तभी प्राप्त होगा, ऐसा तभी प्राप्त होगा दोस्तों जब A I J equal to क्या हो, ए जे आई हो। इस बात को समझना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन मैंने लिखी है फॉर ईच I और जे के लिए। ऐसा तभी हुआ, देखो कैसे, जैसे ये मैट्रिक्स है भाई, ए मैट्रिक्स है, ए वन वन और A one two, A two one और ए टू टू। यहाँ पे आई और जे को कैसे भी करो तो यहाँ पे एलिमेंट बराबर ही आने चाहिए। जैसे देखो मैं बनाना चाह रहा हूँ इस नियम के अकॉर्डिंग, ध्यान से देखना। यहाँ पे मैंने दो रख दिया मेरी खुशी से, मेरी मर्ज़ी से, ए वन वन की जगह। अब ए वन टू की जगह मैंने तीन रखा, तो अब यहाँ पे वन और यहाँ पे टू है तो बारह बना, और यहाँ पे जस्ट उल्टा करेंगे तो इक्कीस बनेगा। तो इक्कीस की जगह भी क्या होना चाहिए, तीन ही आना चाहिए। ये दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। दोस्तों एक बार फिर से समझना, देखो यहाँ पे सममित मैट्रिक्स का मैं एग्जाम्पल बनाने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे A I J equal to A J I होता है, यहाँ पे एक और दो यानी कि बारह बनेगा। अब जस्ट उल्टा होगा तो इक्कीस बनेगा, इक्कीस यहाँ आ रहा है, ये दोनों बराबर होंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, तीन आएगा। इसकी कोई हमने चर्चा नहीं की, ये तो वैसे ही बराबर हैं। तो यहाँ पे अपनी मर्जी से कोई सा भी नंबर लिख दो। जैसे मैंने ये मैट्रिक्स बना दी दो इंटू दो क्रम की, ये सममित मैट्रिक्स है दोस्तों। जब आप ए की पावर टी लोगे तो भी आपको वही मिलने वाला है ए ही। देखो इसको बदलो तो यहाँ पे दो तीन आया, इसको बदलोगे तीन चार, तो वापस आप देखो यही तो बन गई दो तीन तीन चार। तो एक, एक की पावर टी इक्वल टू क्या आ गया लाडलो, ए ही आ गया। तो ये मैट्रिक्स क्या हो गई, सममित मैट्रिक्स हो गई। ठीक है, ए की power T equal to A आ जाए तो मैट्रिक्स क्या हो जाएगी, सममित मैट्रिक्स हो जाएगी। अब हम नेक्स्ट मैट्रिक्स की बात करें, विषम सममित मैट्रिक्स। विषम विषम सममित मैट्रिक्स, विषम सममित मैट्रिक्स। विषम सममित मैट्रिक्स में जस्ट उल्टा होता है। देखो वर्ग मैट्रिक्स है अपने पास, वर्ग matrix A equal to A I J विषम सममित मैट्रिक्स कहलाती है, विषम सममित मैट्रिक्स कहलाती है। यदि ए की पावर टी करे और अपने पास क्या आ जाए, माइनस ए आ जाए, ए की पावर टी यानी कि ए का ट्रांसपोज करने के बाद में अवयव तो वो के वो ही रहेंगे मैट्रिक्स में, हर जगह पर एलिमेंट आपको सेम मिलेगा, परंतु उनका चिन्ह अलग मिलेगा। जो पहले प्लस का था वो दरअसल अब किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। अब ऐसा कब होगा, जब A I J equal to क्या बन जाए, माइनस ए जे आई बन जाए। देखो इसमें और इसमें क्या फ़र्क है, ये दोनों बराबर है परंतु इसमें माइनस का डिफरेंस आ गया, तो ये क्या बन जाएगी, विषम सममित मैट्रिक्स बन जाएगी। दोस्तों आपको हज़ारों एग्जाम्पल बनाने हैं विषम सममित मैट्रिक्स के, तो आप इस नियम के अकॉर्डिंग आप बना सकते हो। क्या कर सकते हो, हज़ारों एग्जाम्पल आप इस अकॉर्डिंग के आधार पर आप बना सकते हो। देखो दोस्तों अब विषम सममित मैट्रिक्स हम जब भी बनाएंगे तो विकर्ण के एलिमेंट कैसे आएंगे, विकर्ण के एलिमेंट कैसे आएंगे वर्ग मैट्रिक्स में, ये मुख्य बात है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों। जब विकर्ण की बात करेंगे, विकर्ण कैसा होगा इस मैट्रिक्स का, विकर्ण कैसा होगा किसमें, विषम सममित मैट्रिक्स में। तो विकर्ण जब हम बात करेंगे तो वहाँ पे आई और जे क्या होता है, बराबर होता है। जैसे इस एग्जाम्पल में आप देखो, ये वर्ग मैट्रिक्स थी और इसका विकर्ण ये था A one one A two two, तो इस केस में आई और जे बराबर है, आई और जे इसमें भी बराबर है। तो अब यहाँ पे विकर्ण की बात करेंगे तो आई और जे दोनों बराबर होंगे, तो मैं आई आई कर सकता हूँ इसको, यहाँ पर भी आई आई कर सकते हैं, क्योंकि जब विकर्ण की बात करेंगे मेरे लाडलो तो आई बराबर जे होगा, आई बराबर जे होगा तो ये वाला केस बनेगा। अब देखो जब इसको इधर ले लोगे तो टू ए आई आई हो गया और बराबर में क्या आ गया दोस्तों, जीरो आ गया, बराबर में क्या आ गया, जीरो आ गया। तो this implies A I I बराबर क्या आ गया, जीरो। कहने का मतलब ये निकला कि विकर्ण के सभी अवयव क्या होते हैं, जीरो होते हैं। विकर्ण के सभी अवयव क्या होते हैं, जीरो। किसमें, विषम सममित मैट्रिक्स में। देखो एक एग्जाम्पल बनाते हैं यहाँ पे दोस्तों, हम विषम सममित मैट्रिक्स का एक कोई मैट्रिक्स ले ली मैंने अपनी स्वेच्छा से, और मैं इसको इस केस में ढालना चाहता हूँ। ए की पावर टी ले तो उसमें माइनस का डिफरेंस रहे, ठीक है। तो विकर्ण के अवयव, अब मैं इसका क्रम तीन बाई तीन बनाना चाहता हूँ, तो विकर्ण के सभी अवयव तो मैं पहले ही जीरो जीरो ढाल दूंगा, ये अपने को पता हो गया। I I equal to zero होगा, A I I equal to zero होगा। दूसरी बात यहाँ पे अब कौन सा आएगा, ए वन वन हुआ, यहाँ पे आएगा A one two. A one two मैंने मर्जी से तीन डाल दिया, अब मेरी मर्जी से यहाँ पे तीन तो डाल दिया। अब देखो यहाँ पे ए वन टू, तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, ए टू वन, तो ए टू वन क्या होगा, माइनस तीन होगा, और ए टू वन कहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है, तो ये माइनस तीन लेना पड़ेगा। यहाँ पे कौन सा एलिमेंट है, ए वन थ्री, इसको मर्जी से मैंने पाँच डाल दिया, तो ए वन थ्री, तो ये क्या बनेगा, थ्री वन, तो ए थ्री वन कहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है, तो ये क्या होगा, फिर माइनस का पाँच होगा, होगा कि नहीं होगा। यहाँ पे जैसे मर्जी से एक डाल दिया आपने, यहाँ पे एक डाला, ये कौन सी जगह है, ए टू थ्री, दूसरी पंक्ति तीसरे स्तंभ में आ रहा है, तो ए टू थ्री, तो यहाँ पे क्या बनेगा, थ्री टू, तो यहाँ पे थ्री टू यहाँ आएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस का एक होगा। दोस्तों ये विषम सममित मैट्रिक्स बन गई। इस मैट्रिक्स में यदि आप ट्रांसपोज लेना चाहते हो, this implies ए की पावर टी क्या आएगी मेरे लाडलो, ए की पावर टी का मतलब वही है, पंक्तियों को स्तंभों में बदल दो। तो पंक्तियों को स्तंभों में बदलोगे दोस्तों तो पहली पंक्ति जीरो तीन एक तीन पाँच है, तो यहाँ पे जीरो तीन पाँच पहला स्तंभ बन गया, फिर यहाँ पे माइनस तीन जीरो एक बन गया, फिर तीसरी पंक्ति स्तंभ में बदलेगी तो माइनस पाँच माइनस एक और माइनस सॉरी जीरो, जीरो का मतलब तो जीरो ही है, माइनस लगाओ चाहे प्लस लगाओ। अब आप इसमें देखो कि यदि हम माइनस बार ले लें, इस मैट्रिक्स में से माइनस बार खींच लें, यहाँ पे जगह थोड़ी कम बच रही है, फिर भी मैं आपको यहाँ समझाऊंगा। देखो माइनस मैंने बार ले लिया, इसमें से माइनस बार ले लिया तो जीरो को तो जीरो ही रहेगा। ये किसका बन गया, प्लस का बन गया, ये किसका बन गया, प्लस का बन गया, ये माइनस का बन गया, ये जीरो जीरो ही रहेगा, ये प्लस का बन गया और ये माइनस का बन गया, ये भी माइनस का बन गया और ये जीरो ही रहेगा। अब आप इससे और इससे तुलना करोगे इस और इस मैट्रिक्स से तो वापस ए ही बन गई। तो यहाँ पे क्या हुआ, माइनस ए आ गया। क्या आ गया, माइनस ए आ गया। यानी कि जब आपने इसका ट्रांसपोज किया तो आपको क्या मिला, माइनस ए। देखो एक बार फिर से नज़र यहाँ पे डालोगे, ए का ट्रांसपोज आपने लिया, जो संख्या प्लस में थी वो इसमें क्या आ गई, माइनस में आ गई। आई कि नहीं आई? जो प्लस में था वो क्या हो गया, माइनस में, जो माइनस में था वो किसमें हो गया, प्लस में। जब माइनस बाहर ले लेते तो वापस अपने को ए प्राप्त हो जाता है, यानी कि ए की power t equal to minus A आ जाता है। दोस्तों ये बात आपको दरअसल समझ में आ गई होगी। अब फिर भी एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं हम, ठीक है, एक एग्जाम्पल और लेते हैं और आपकी डाउट को क्लियर करते हैं। कोई मैट्रिक्स ए है अपने पास, यहाँ पे ए एच जी और दूसरी मैट्रिक्स सॉरी यहाँ पे एच बी एफ और जी एफ सी है। एक मैट्रिक्स में बी ले रहा हूँ दोस्तों, और आपको पहचाना है कौन सी सममित है और कौन सी विषम सममित है। Zero H G minus H zero F minus G minus F और जीरो। तो देखो विषम सममित मैट्रिक्स है तो डेफिनेट है, विकर्ण के सभी अवयव जीरो होंगे। यहाँ पे आप देख लो ए की पावर जब टी लोगे आप, तो ए की पावर टी लोगे तो ये क्या बनेगा, ए एच जी, ये वाली पंक्ति स्तंभ बन गई है। फिर ये वाली पंक्ति स्तंभ बनेगी तो एच, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, बी एफ, फिर यहाँ पे जी एफ और सी। तो अब आप देख लो ये कोई बदली नहीं है, ये तो वापस सेम यही मैट्रिक्स आ गई दोस्तों। आप ध्यान से देखो वापस यही मैट्रिक्स आ रही है, ये और ये दोनों सेम ही है। तो अपने को क्या मिला, ए की power t equal to sorry A की पावर टी इक्वल टू क्या आ गया अपने पास, तो ए ही आ गया। ए की पावर टी किया और वापस ए ही मिल रहा है, तो ये वाली क्या हो गई, सममित मैट्रिक्स हो गई, ये सममित मैट्रिक्स हो गई। और इसकी बात करें बी की पावर टी लेंगे अपन, तो बी की पावर टी लेंगे तो आप देखोगे zero H G minus H zero F minus G minus F और जीरो, ये आई। अब आप देखो ध्यान से देखो, यहाँ एच प्लस का था और यहाँ क्या हो गया, माइनस का आ गया। ये प्लस का था, ये माइनस का हो गया, ये माइनस वाले प्लस के हो गए। तो हम इसमें से क्या ले ले, माइनस बाहर ले लें, तो माइनस बाहर आया दोस्तों। तो यहाँ पे क्या बना, zero H G minus H zero F minus G minus F और जीरो। तो ये ये और ये दोनों सेम है, तो हम क्या लिख सकते हैं, इसको बी लिख सकते हैं। अब अपने पास क्या चल रहा है, बी की पावर टी, ये तो बराबर में चल ही रहा है ना, तो बी की पावर टी बराबर क्या आ गया, माइनस बी आ गया दोस्तों। तो ये कौन सी मैट्रिक्स हो गई, विषम सममित मैट्रिक्स हो गई।
अब सममित मैट्रिक्स और विषम सममित मैट्रिक्स के जो गुणधर्म है वो बहुत ही घातक है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो हम पहले बात करने वाले हैं सममित मैट्रिक्स के गुणधर्मों की और फिर विषम सममित मैट्रिक्स के गुणधर्मों की। सममित एवं विषम सममित मैट्रिक्स के गुणधर्म। देखो वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है इसलिए मैं यहीं पे छोड़ता हूँ। अगले वीडियो में हम इनके गुणधर्मों की चर्चा कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इससे मेरा मनोबल बढ़ता है और मैं और भी अच्छे कंटेंट आपको देने का प्रयास करूँगा। और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।